Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, Sunday Update का वीडियो आप लोग से शेयर कर रही हूँ। तो मेरे गार्डन में अभी प्रॉब्लम्स तो बहुत हो रहे हैं और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये है कि अभी लगातार कंटिन्यू कल से भी बारिश हो रही है, आज दिन भर बारिश हुई है और नाइट में भी बारिश हुई है, तो गार्डन में काम करना थोड़ा संभव नहीं हो पा रहा है और प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई है मेरे गार्डन गार्डन में, ख़ासतौर पे कैटरपिलर का। कुछ अपडेट आपको दिखा रही हूँ। देखिए, बिगोनिया की कटिंग मैंने लगाई है और कुछ तो ख़राब हो गई है, लेकिन कुछ जो है ग्रो भी हो गई हैं। तो ये बहुत जो है ना फ्रेंड्स, ये सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है, वाटरिंग से इसे बचाना पड़ता है, लेकिन टेरिस पे देखिए मैंने यहाँ रखा है, फिर भी पता नहीं कैसे इसमें पानी हो गया और दो तीन प्लांट मेरे ख़राब हो गए, लेकिन कोई बात नहीं, इसको मैं यहाँ से अब हटा दूँगी। एक प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखिए यह है कैटरपिलर। कैमरे में आपको दिख नहीं रहा है शायद, ठीक से मैं दिखा नहीं पा रही हूँ। ये वाला जो कैटरपिलर है फ्रेंड्स, यदि कहीं पर भी पत्ती पर आपको नज़र आए तो इसको तुरंत पत्ती सहित काट कर इसको आप बाहर फेंक दीजिए। और दो दो है देखिए, एक आगे एक पीछे, और इतनी जल्दी पत्तियों का सफाया करता है। और मेरे गार्डन में यही कैटरपिलर इस बार बहुत ज़्यादा हो गया है। इंसेक्टिसाइड अप्लाई नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि दिन भर बारिश होती है और अगर मैं अप्लाई करती भी हूँ तो धुल जाएँगे और इन पर कोई कुछ फ़ायदा होगा नहीं। और सोच रही हूँ कि आज देखती हूँ, आज संडे है, अगर आज मौसम अच्छा खासा रहा तो इस पर ज़रूर मैं इंसेक्टिसाइड अप्लाई करूँगी। गार्डन में मेरे यही जो है ना कैटरपिलर, अधिकतर यही हो गए हैं। कुछ अपडेट और भी है, जैसे कि बिगोनिया वगैरह की कटिंग एक दो मेरी ख़राब हुई है और टोरेनिया की कटिंग बहुत अच्छे से मैंने जो लगाई है वो बहुत अच्छे से चल रही है। तो फ्री के प्लांट आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो मैं आ गई हूँ वहाँ से यहाँ, देखिए इस यहाँ पर। तो चलिए यहाँ की अपडेट दिखाती हूँ। पेड़ पौधे तो अभी बारिश का पानी हमारे पौधों के लिए वरदान है फ्रेंड्स, उनके पानी से इनकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है और प्लांट जो है सभी अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। तो मैं लगभग आठ दस दिन से ज़्यादा हो गए हैं अपने गार्डन में, मैंने कोई क्लीनिंग ऐसे ही बस वाटरिंग की है, वाटरिंग करके सफाई की है, लेकिन पौधे के गमलों को और पौधों को मैंने सफाई नहीं किया है क्योंकि बिल्कुल समय नहीं मिल पाता। बारिश होती है तो बारिश में काम करते बनता नहीं है। तो देखिए गार्डन बिल्कुल बिखरा हुआ है, तो प्लीज़ इग्नोर करिएगा। देखती हूँ आज अगर समय मिलता है तो क्लीनिंग ज़रूर करूँगी। तो यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह से है फ्रेंड्स, काफ़ी सारी कटिंग मैंने लगाई है। और सबसे इम्पॉर्टेंट एक बात और भी बोलना चाहूँगी, बहुत सारे परमानेंट प्लांट खास तौर पे हिबिस्कस की पत्तियाँ जो है कर्ल होने लगती हैं, तो उनके लिए आपको क्या करना है, फंगिसाइड का जो है स्प्रे करना है। और दिक्कत ये हो रही है मेरे भी गार्डन में जितने भी मेरे प्लांट हैं सबकी पत्तियाँ लगभग लगभग वैसी हो गई हैं। और फंगिसाइड का मैंने एक बार स्प्रे किया था, लेकिन जब बारिश हो गई तो बारिश होने से यही परेशानी हो जाता है कि सारी जो इंसेक्टिसाइड अप्लाई करते हैं ना वो धुल जाती है। तो चलिए अपडेट और कुछ दिखाती हूँ। सिंगोनियम सामने में आप देख रहे हैं, सारे सिंगोनियम के प्लांट है। कोलियस का कलर तो मुझे फ्रेंड्स बारिश में ही मज़ा आ जाता है, कितना खूबसूरत देखिए, कितनी ग्रीनरी बिखेर रहा है, बहुत खूबसूरत खूबसूरत कलर के ही कोलियस के प्लांट आते हैं।
मेरे गार्डन में लगभग बारह तेरह कलर के अलग अलग होंगे। ये अरेलिया का प्लांट है, काफ़ी बड़ा हो गया, झुक रहा है तो मैं सोच रही हूँ कि इसको मैं कट करके इसकी कटिंग लगा दूँगी। अरेलिया की कटिंग आप जो है ना घर पर बहुत ईजिली लगा सकती हैं। खास तौर पे वो अगर मेरा वीडियो देख रहे होंगे जिनको गार्डनिंग का शौक है तो उनसे मैं रिक्वेस्ट भी करूँगी, यदि आप गार्डनिंग का शौक रखते हैं तो प्लीज़ आप अभी स्टार्ट कर दीजिए। देखिए यहाँ भी एक कैटरपिलर निकल गया। बता रही हूँ फ्रेंड्स, मैं बहुत परेशान हूँ, कैसे कैसे करके बस जहाँ मिलते हैं मैं निकाल निकाल के बाहर फेंकते जाती हूँ, मारती नहीं हूँ। तो चलिए, ये तो परेशानी है, इससे तो मैं निजात पा ही लूँगी धीरे धीरे कैसे भी करके। तो यदि आप गार्डनिंग का शौक रखते हैं ना तो अभी बारिश का सीज़न आपके लिए बहुत ही बेस्ट सीज़न है। इस समय किसी भी प्लांट की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। प्रूफ के साथ बताती हूँ आपको। देखिए, कलेंचू की कटिंग मुझे काफ़ी दिन हो गए लगाए। मैंने जो प्लांट निकाले थे ना, उसकी कटिंग ले लेकर अगर ग्रो होंगे तो हो जाएँगे, नहीं होंगे तो कोई बात नहीं, ऐसा सोचकर लगाया था। और मेरे इतने सारे प्लांट ख़राब भी हो गए हैं कुछ, और बहुत सारे प्लांट ग्रो भी हो गए हैं। यहाँ स्नेक प्लांट की पत्ती मैंने पहले बार ग्रो करके देखा है कि वाकई में इसमें ग्रो होते हैं कि नहीं, तो देखिए बेबी प्लांट निकल रहा है। ये हेज प्लांट है और लालसा का प्लांट है। ये इसकी मैंने बहुत सारी कटिंग लगा दी थी। लालसा की भी मैंने कटिंग लगाई थी और इसका कलर जो है ना बारिश में देखिए कितना खूबसूरत मैरून कलर का निकल कर आया है। दिल खुश हो जाता है इसको देखकर। और ये छोटे छोटे ग्लासेस में मैंने हेज प्लांट की कटिंग का जो रिपोर्टिंग किया था ना, इसे अभी तक मैंने रिपोर्ट नहीं किया है। सोच रही हूँ जल्द ही मैंने बहुत सारे अभी बैग मंगाए हैं नर्सरी वाले जो पॉलीथीन आते हैं, उनमें मैं इनको शिफ्ट करूँगी और फर्टिलाइज़र दूँगी तो बहुत जल्दी से तेज़ी से बढ़ेंगे। स्नेक प्लांट देखिए, एक एक प्लांट से मैंने कितने सारे प्लांट तैयार कर लिए। तो बहुत सारे ऐसे पौधे हैं फ्रेंड्स। और बारिश में एक ख़ास बात, यदि आपके गमलों में इस तरह का पानी यदि भर जाता है तो तुरंत आप गमले की पानी को जो है निकालिए और मौसम थोड़ा अच्छा होता है तो उस प्लांट को निकाल कर आप देख लीजिए, ड्रेनेज होल जो है बंद हो जाए रहते हैं, तभी ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं बारिश में। तो बारिश में जो है गमलों का विशेष ध्यान दीजिए, अपने पौधों को ध्यान दीजिए, कैटरपिलर का अटैक है उसको ध्यान दीजिए, किसी गमले में पानी भर जाता है उसको तुरंत तत्काल में आप निकालिए। कुछ अपडेट देखिए, टॉपियारी बना रही हूँ मैं, तो इस तरह से अभी इनकी ग्रोथ हुई है। और ये जो बर्ड्स और जो नेस्ट मैंने बनाए थे इसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हो गई, प्रूनिंग नहीं कर पाई मैं, समय नहीं मिलने की वजह से। तो इसको फिर से वही लुक दूँगी एक घोंसले की तरह। और इसमें देखिए छोटे छोटे आर्टिफिशियल बर्ड्स मैंने लगाए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो गई है। इनको मुझे धागे से फिर से इस तरह से बांधना पड़ेगा। तो टॉपियारी जेट प्लांट की आप तैयार कर सकते हैं। बारिश का सीज़न बहुत अच्छा है, इसमें जो प्लांट जो है बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। ये डॉलर प्लांट, और ये देखिए मेरे गार्डन की शान अभी इस समय। यह एक्जोरा लॉन्ग वेराइटी का प्लांट है, इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और काफ़ी ज़्यादा हेवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहा है प्लांट। क्रोटोन है, ड्रेसिना है, अरेलिया है, ये सारे प्लांट की कटिंग आप लगाइए। देखिए ड्रेसिना का प्लांट कितना खूबसूरत लग रहा है।
तो ये सारे प्लांट जो है ना अभी अभी नर्सरी से आप परचेज भी कर सकते हैं और एक प्लांट लाकर उससे ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये मेरा जो है मदर प्लांट है। कुछ देखिए यहाँ पर मैंने एग्लोनिमा की कटिंग लगाई थी। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा तो मेरे गार्डन से बिल्कुल चला गया था, लेकिन मुझे याद नहीं था मैंने कहीं पर लगाया था कटिंग। तो हमेशा कटिंग लगाते रहिए फ्रेंड्स। कभी कभी क्या होता है, कितनी भी ज़्यादा हम अपने प्लांट की देखभाल करते हैं ना, उसके बावजूद भी कुछ कारणवश हमारे प्लांट जो है ख़राब हो जाते हैं। लेकिन यदि आप कटिंग लगाते रहेंगे तो आपके पास ऑलरेडी जो है प्लांट अगर ख़राब होते हैं तो आपके पास तैयार रहेंगे प्लांट। यहाँ देखिए डिफेनबेकिया में भी कैटरपिलर, तो ऐसा लगता है आज का वीडियो मेरा कैटरपिलर पर ही पूरा हो जाएगा। परेशान हो गई हूँ, जगह जगह जहाँ जहाँ देखती हूँ सारे जो कैटरपिलर है उनको निकाल कर बाहर ही कर देती हूँ, मारती नहीं हूँ। ये वाला प्लांट देखिए मेरा डिफेनबेकिया कितना खूबसूरत प्लांट है और इसकी पत्तियाँ का तो खूबसूरती का क्या नज़ारा है, एकदम बिल्कुल वाइट कलर की पत्तियाँ आती है। तो यहाँ का लुक मैंने कुछ इस तरह से क्रिएट किया है। और पत्तियाँ जो है ना बारिश के सीज़न में पत्तियाँ और फूल जो झड़ते हैं उनको क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वहीं से फंगस अटैक होता है। मेरे कुछ प्लांट में जो है सूखी हुई पत्तियाँ थी और उनको मैं निकाल नहीं पाई थी, उसमें बिल्कुल छोटे-छोटे अंडों की तरह जो है ना फंगस हो जाता है, तो उनको हटाना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए यहाँ पर हिबिस्कस के सारे प्लांट हैं और इनमें मैंने फंगिसाइड का स्प्रे किया था, तो कुछ प्लांट में तो जो है अच्छे से उनकी पत्तियाँ हो गई है। चांदनी का प्लांट है, इसमें जो फ्लावरिंग होती है और उसके बाद जो फ्लावर नीचे गिरते हैं उससे गंदगी बहुत ज़्यादा होती है। तो यदि प्लांट में भी आपको इस तरह की गंदगी दिखे तो उसको आप निकाल दीजिए। निकालने के बाद फिर इकट्ठा करके आप जो है या फिर इसका कंपोस्ट भी बना सकते हैं या फिर बाहर भी फेंक सकते हैं। और यहाँ पर आलामंडा, आलामंडा से तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि ये प्लांट मेरे पास लगभग एक साल से ज़्यादा हो गए हैं, दो साल होने जा रहा होगा। ये बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं कर रहा था, जबकि मैंने बहुत सारे फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करके देखे भी थे, लेकिन बारिश में ही इसकी फ्लावरिंग हो रही है। तो चलिए एक नई अपडेट तो मेरे गार्डन में मुझे मिली। साथ ही कुछ देखिए कनेर में भी फ्लावरिंग हो रही है। तो कुछ परमानेंट प्लांट है उसकी प्रूनिंग भी मैं करूँगी। बहुत सारे प्लांट है जिनको प्रूनिंग बहुत ज़रूरी हो गया है। और ये देखिए फर्स्ट लव का प्लांट है, इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है, इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होने लगी है। ये अलामंडा है, बिल्कुल छोटे से पॉट में, छः इंच के पॉट में लगा है और ये भी इसी समय जो है अभी रेनी सीजन में एक साल के बाद फ्लावरिंग कर रहा है। तो फ्लावरिंग प्लांट बहुत सारे हैं, कुछ में तो फ्लावरिंग हो रही है, कुछ में नहीं हो रही है। नाग चंपा काफ़ी दिनों से अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। इस समय फ्रेंड्स आप नाग चंपा की भी कटिंग लगा सकते हैं, अलामंडा वाइन, अलामंडा बूस, बहुत सारे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जिनकी आप कटिंग लगा सकते हैं। इस पर मैंने वीडियो बनाया है, मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं और कटिंग लगाना स्टार्ट कर दीजिए। रेनी सीजन और फरवरी का सीजन बहुत अच्छा सीजन होता है गार्डनिंग की शुरुआत के लिए, लेकिन कभी-कभी फरवरी में कुछ लोग जो है निराश भी हो जाते हैं, पौधा ग्रो नहीं होता।
लेकिन बारिश का सीज़न अच्छा है। एक अपडेट और देखिए, ये छोटा सा लेमन का प्लांट है, नींबू का प्लांट है और इसमें लगभग 35 से 40 नींबू लगे हैं। और कीड़ों का अटैक तो आप इस, इसमें भी देख रहे होंगे, पत्तियों को कैटरपिलर ने पूरा खा लिया है। और नींबू में भी एक कीड़ा होता है, उसके लिए भी इंसेक्टिसाइड मैं अभी लेकर आई हूँ। तो इसको मैं दूसरे पॉट में शिफ्ट करूँगी जब इनके लेमन मैं तोड़ लूँगी उसके बाद। तो ये तो हो गई मेरे गार्डन का एक सिरा की अपडेट। और सेकेंड सिरा पे चलते हैं, देखिए कुछ मैंने बहुत सारे मिट्टी निकाल कर भी रखे थे, वो सारे गीले हो गए। और एक अपडेट और दिखा रही हूँ, देखिए नए नए कीड़े आ जाते हैं बरसात में। मैंने तो पहले बार देखा इस तरह का कीड़ा और मुझे तो लगा था पता नहीं कैसा है। तो चलो पहले इसको मैं हटा देती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे खूब डर लग रहा है। तो इनको मैं निकाल कर मेरे घर के जस्ट पीछे में प्लाट खाली है, जितने भी कीड़े होते हैं उनको मैं वहाँ डाल देती हूँ, बाहर निकाल देती हूँ। और गुलाब में या फिर किसी भी प्लांट में इस तरह के कैटरपिलर बिल्कुल छोटे छोटे से दिखाई दे रहे होंगे। ये देखिए मेरे पूरे गुलाब का प्लांट को ख़राब कर दिया है और ये इतनी तेज़ी से फैलते हैं, एक रहेगा ना तो पूरा जो है रात भर में सौ बन जाएँगे, इस तरह की स्थिति। तो इनको फेंकना है। एक प्लास्टिक के पाइप से मैंने कुछ इस तरह से लुक क्रिएट करने की कोशिश की है काफ़ी दिनों से और इसमें मैंने लगाए हैं अलामंडा वाइन और इसमें अपराजिता लगाया है। येलो कलर के देखिए इस तरह के फ्लावर आते हैं इसमें और इनको मैं मस्त से इस तरह से ट्रायल कर रही हूँ। जब ये पूरी तरीके से हो जाएगा ना तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और कुछ मैंने यहाँ पर कुंदरू के भी लगाए हैं, वेजिटेबल कुछ लगाए हैं। एक अपडेट और देखिए, फर्स्ट बार मैं अनार का जो है ना फ्रूटिंग प्लांट लेकर आई हूँ और इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है। और इसे मैंने आटे की जो बोरी आती है ना उसमें लगाया है। अब सोच रही हूँ कि इसको एक अच्छा सा बारह इंच या बारह इंच का नहीं सोलह इंच का गमला दूँ और ग्रो बैग लेकर आऊँगी, उसमें उसको शिफ्ट करूँगी क्योंकि फ्रूटिंग बहुत जल्दी होने लगी है। देखिए एक जोरा वाइट वाला बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर सारे मेरे जितने भी प्लांट रखे हैं, तितली है देखिए। तितली देखने में तो खूबसूरत होती है फ्रेंड्स, लेकिन मेरे लिए घातक है क्योंकि ये जो है आती हैं तितलियाँ और बैठती हैं और अंडे छोड़ देती हैं, उसके बाद मुझे परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाता है। केटर पिलर इतने ज़्यादा छोड़ जाती हैं, इतने ज़्यादा हो जाते हैं। और कुछ प्लांट देखिए इस तरह के सूखे हुए हैं, कुछ गमले खाली करने हैं मुझे, तो काम बिल्कुल हो नहीं पा रहा है। ये अपराजिता का प्लांट अपने आप ही ग्रो हुआ है, तो इसको मैं किसी पॉट में शिफ्ट कर दूंगी। कुछ अबोली के प्लांट मैंने रिपोर्ट भी किए थे, आप लोग से शेयर किया था, तो देखिए उनकी ग्रोथ भी देख लीजिए। एक अरेलिया की बिल्कुल छोटी सी डंडी लगाई थी मैंने, बिल्कुल छोटी सी, ऊपर की टिप नहीं थी। और देखिए उसकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी कटिंग ग्रो हो गई। तो कई लोग कमेंट करते हैं मुझे कि क्रोटोन है, अरेलिया है, ड्रेसिना है, इसकी कटिंग ग्रो नहीं होती। तो देखिए फ्रेंड्स मैं कहाँ से लाऊंगी इतने सारे प्लांट, बार बार तो मैं खरीदूंगी नहीं, लेकिन आपको अपडेट भी मैं दिखाती हूँ, साथ ही लगाने का तरीका भी बताती हूँ। और बारिश में कीड़ों का अटैक, छोटे बड़े काले पीले इस तरह के कीड़े बहुत ज़्यादा होने लगते हैं, तो समय समय पर अपने गार्डन में इंसेक्टिसाइड मौसम को देखते हुए ज़रूर अप्लाई करें और अपने प्लांट को बता बचाएं। कितनी मुश्किलों से हम छोटे से प्लांट को बड़ा करते हैं। तो चलिए कुछ अपडेट और दिखाते हैं आपको। मनी प्लांट की मैंने पूरी प्रूनिंग कर दी थी, उसके बाद की अपडेट है देखिए इस तरह से।
और बहुत अच्छे से चल रहे हैं। मॉस रोज़ है और इनको भी अभी मुझे हटाने हैं। तो कुछ पॉट तो मैंने हटा दिए थे, लेकिन बारिश हो गई और कुछ की जो है प्लांट की ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो इस तरह से पास पास रखे हैं। अब मुझे लगता है फ्रेंड्स मेरे सारे जितने भी प्लांट हैं ना, बारिश के सीज़न में बिल्कुल पास पास मत रखिए, उससे कीड़ों वगैरह का अटैक होता है तो पता नहीं चलता। देखिए मिली बग्स लग गया है ये वाले प्लांट में और मुझे इसमें जो है मैं अभी स्प्रे कर दूँगी। खाली सादे पानी से स्प्रे करके इनको हटा दूँगी, नहीं तो पूरे प्लांट को ख़राब कर देंगे। इस समय जो है ना मिली बग का अटैक भी बहुत ज़्यादा होता है, ख़ास तौर पे जो हिबिस्कस के प्लांट हैं उनमें बहुत ज़्यादा होते हैं और प्लांट नज़दीक रखने की वजह से दिखाई भी नहीं देते हैं कभी-कभी। और कुछ प्लांट मेरे देखिए इस तरह से ख़राब हो गए हैं। तो गार्डन में तो बहुत ज़्यादा वर्क है। मैं सोच रही हूँ जैसे ही बड़े थोड़ी सी धूप होंगी ना तभी मैं करूँगी काम। अलामंडा को देखिए काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं, मैंने ध्यान नहीं दिया, इतनी जल्दी बढ़ जाएँगे मैंने सोचा नहीं था। प्रूनिंग की थी तो प्रूनिंग से चार ब्रांच निकले थे, यदि इसकी और भी प्रूनिंग कर देती ना तो ज़्यादा सघन हो जाते और ज़्यादा फ्लावर मिलते मुझे। देखती हूँ कौन से कलर के इसमें फ्लावर आते हैं। कुछ प्लांट की अपडेट देखिए, अभी बारिश है तो बारिश में तो कुछ प्लांट बहुत अच्छे से चल रहे हैं। एक जो मैंने गुलदा उसका प्लांट लेकर आई थी मैं, कोलियस का, उसकी भी अपडेट दिखाऊंगी, कितना खूबसूरत प्लांट था। किसी ने कमेंट किया था कि एक्सोरा में मेरे जो प्लांट है उसमें पत्तियां तो आती है लेकिन फ्लावरिंग नहीं आती। तो देखिए मैंने प्रूनिंग भी किया है और फ्लावरिंग भी आपको दिखा रही हूँ। समय समय पर फर्टिलाइज़र देंगे तभी फूल आएंगे। और यदि आपको लग रहा है कि फर्टिलाइज़र देने के बाद भी उस पर फूल नहीं आ रहे हैं तो उसकी मिट्टी चेंज कर दीजिए आप। यहाँ देखिए ये मैरून कलर का कोलियस का प्लांट मैं लेकर आई थी और देखिए मेरे प्लांट की हालत कीड़ों ने कैसे कर दी है। और सारे प्लांट को हटाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ देखिए सारे जितनी भी पत्तियाँ हुई हैं इस तरह के हालात हैं। और क्लीनिंग मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। बहुत दिन हो गए मुझे क्लीनिंग किए अच्छे से। एक मेरे इस प्लांट में फ्रेंड्स मुझे लग रहा है कि घोंसला बनाया है, क्योंकि मैंने एक काले कलर की छोटी चिड़िया यहाँ पर बैठे देखी तो देखिए एक घोंसला है और इसे मैं रहने दूंगी, नहीं हटाऊंगी, क्योंकि एक पत्ती में उसने घोंसला इतनी मेहनत से बनाया है और उससे मेरे प्लांट को कोई नुकसान भी नहीं हो रहा है, तो उनको मैं रहने ही दूंगी। और वैसे भी काफ़ी दिनों से मेरा छोटा वाला बेटा हमेशा कहता था कि हमारे गार्डन में मम्मा किसी चिड़िया ने घोंसला नहीं बनाया है, तो चलो उसकी भी जो है मुराद पूरी हो गई, तो इसको रहने दूंगी। छोटी सी चिड़िया है, मैंने देखा है, ब्लैक कलर की और बहुत सुंदर है। तो चलिए कुछ अपडेट और दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए ये है फाइकस का। तो फाइकस में इस तरह से फ्रूट्स जैसे बनते हैं, छोटे छोटे से बीज जैसे, तो इनको आप हटा दीजिए, नहीं तो आपका प्लांट ग्रोथ भी कम करने लगेगा। तो मैं तो हमेशा ऐसे ही करती हूँ, उनको हटा देती हूँ। देखिए इस तरह के बीज रहते हैं।
कुछ गुलदाउदी मैंने लगाए थे, उसकी भी अपडेट दिखा देती हूँ मेरे प्लांट किस तरह के हैं। तो इस बार गुलदाउदी मेरे गार्डन में मुझे लगता है परचेज़ करने पड़ेंगे, कम हैं। और ये बिगोनिया, और इसे मुझे अब यहाँ से हटाना पड़ेगा क्योंकि इसमें अब पानी जा रहा है और ये प्लांट मेरा बहुत जल्दी फिर ख़राब हो जाएगा, मदर प्लांट है। यहाँ पर देखिए कैलेंचू, कैलेंचू की मैंने बहुत सारी अभी रिपोर्टिंग की है। और इसको ये क्रिपिंग चार्ली, ये छोटा छोटा मैं कटिंग लेकर आई थी और ये वाला पॉट तो मेरे सारे मैंने कटिंग से अपने प्लांट तैयार कर रही हूँ मैं। यहाँ पर देखिए क्रिपिंग चार्ली है, यहाँ पर सिंगोनियम है, एक वाइट कलर वाला और एक ग्रीन वाला। तो ये वाइट कलर वाला भी ग्रो हो गया है। सिंगोनियम को लगाना बहुत आसान है, कोई कठिन नहीं है। यहाँ पर देखिए टोरेनिया की अपडेट भी दिखा देती हूँ। टोरेनिया भी काफ़ी मैंने लगभग आठ दस प्लांट कटिंग से तैयार कर लिए हैं। ये सारे जो है कैलेंचू के प्लांट है और कैलेंचू में भी मुझे लग रहा है कि यहाँ पर भी कैटरपिलर का अटैक हुआ। देखिए आपको मैं दिखाती हूँ इस तरह से। और ये वाला कैटरपिलर इतनी जल्दी प्लांट ख़राब करता है। प्लीज़ अगर इसका किसी को उपाय होगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। निकाल निकाल कर मैं बाहर फेंकती हूँ, लेकिन सेकेंड दिन देखती हूँ तो उतना ही फिर हो जाता है। तो अगर कुछ उपाय है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि क्या करना चाहिए। और सारे प्लांट तो फ्रेंड्स अच्छे से चल रहे हैं। बारिश का पानी पौधों के लिए वरदान है, तो प्लांट की ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी बढ़ रही है। और ये फर्न है, फर्न में भी देखिए इस तरह की प्रॉब्लम। तो आज लगता है मेरा जो काम है ना कैटरपिलर ढूंढते ही लग जाएगा। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.